बहुत काम आएंगी ये 25 किचन के टिप्स और ट्रिक्स। सबसे पहले है सेव टमाटर की सब्जी बनाते समय मिश्रण में चाट मसाला और आमचूर पाउडर का इस्तेमाल करें। नेक्स्ट है, रसोई में घुसते ही नाक में घी या सरसों का तेल लगाएं, सिर और फेफड़े स्वस्थ रहेंगे। नेक्स्ट है, करेला, मेथी और मूली यानी कड़वी सब्जियां भी खाएं, रक्त शुद्ध रहेगा। नेक्स्ट है, प्लास्टिक और एल्यूमिनियम रसोई से हटाएं, दोनों कैंसर के बड़े कारण हैं। नेक्स्ट है, क्रिस्पी पूरी बनाने के लिए पूरी का आटा टाइट गूंधे। यदि आटा नरम हो गया है तो 30 मिनट तक फ्रिज में रखें। पूरी बेलने के बाद तेज गर्म तेल में तले, पूरी क्रिस्पी बनेगी और तेल भी कम सोखेगी। नेक्स्ट है, सादा पराठे को कुरकुरा बनाने के लिए आटा गूंथते समय उसमें एक उबला हुआ आलू मैश करके डालें, पूरी क्रिस्पी क्रिस्पी होने के साथ साथ टेस्टी भी बनेगी। नेक्स्ट है, जो लोग खड़े होकर पानी पीते हैं उनका घुटना और किडनी फेल हो जाता है, इसलिए हमेशा पानी बैठकर ही पीने चाहिए। नेक्स्ट है, एक चम्मच शहद गर्म करके दिन भर में एक बार खाने से कफ जैसी समस्या में आराम मिलता है। नेक्स्ट है, उबले हुए प्याज को एक कपड़े में बांधकर फोड़े वाली जगह पर लगाने से फोड़ा फूट जाता है। नेक्स्ट है, रोजाना रात को सोने से पहले त्वचा पर नारियल का तेल लगाकर सोना चाहिए, यह त्वचा को मुलायम और चमकदार बनाता है। नेक्स्ट है, रोटी बेलते समय आपके बेलन पर आटा ना चिपके, इसके लिए आप रोटी बनाने से पहले बेलन पर थोड़ा सा तेल लगा लें। नेक्स्ट है, किचन के दरवाजे और स्टोर की अलमारी में 8 से 10 लौंग रखने से कॉकरोच भाग जाएंगे। नेक्स्ट है, रसोई में या चाय जल जाए तो गैस के चारों तरफ प्याज काटकर रख दे, इससे बदबू दूर हो जाएगी। नेक्स्ट है, भिंडी या आलू की सब्जी में मिर्च ज़्यादा पड़ जाए तो दही डालने से मिर्च का तीखापन कम होगा और सब्जी भी टेस्टी लगेगी। नेक्स्ट है, चावल को भूनकर उनको रात भर के लिए पानी में भिगो दे, सुबह छानकर चावल के पानी को पीने से पेट के सभी कीड़े मर जाते हैं। नेक्स्ट है, तरबूज खाने से दिमाग शांत रहता है और गुस्सा कम आता है। असल में तरबूज की तासीर ठंडी होती है, इसलिए दिमाग को शांत रखता है। नेक्स्ट है, ग्रेवी वाले भरवा बैगन को बनाते समय थोड़ा सा सौंफ पाउडर मिलाने से सब्जी काफ़ी टेस्टी बनती है। नेक्स्ट है, पालक आलू पराठा बनाते समय मिश्रण में थोड़ा सा बेसन मिलाने से पराठा स्वादिष्ट बनती है। नेक्स्ट है, सरसों के तेल को नाभि पर लगाने से फटे ओठ ठीक होने के साथ साथ मुलायम भी हो जाती है। नेक्स्ट है, कीड़ों को भगाने के लिए नींबू और बेकिंग सोडा का घोल बनाकर स्प्रे बॉटल में भरकर कीड़ों के ऊपर छिड़कने से कीड़े भाग जाएंगे। नेक्स्ट है, दूध में एक चुटकी खाने का सोडा मिलाने से दूध जल्दी खराब नहीं होती है। नेक्स्ट है, चटनी के लिए पुदीना को महीन न पीसे, इससे चटनी में कड़वाहट आ जाएगी। नेक्स्ट है, भिंडी खरीदते समय भिंडी के पीछे का ही किनारा थोड़ा सा तोड़कर देखें, अगर यह आसानी से टूट जाता है तो भिंडी ताज़ी होगी। नेक्स्ट है, नींबू को हमेशा बाकी सब्जियों और फलों से दूर रखें, नहीं तो यह जल्दी खराब हो जाएगी। नेक्स्ट है, आम के अचार बनाते समय इसमें थोड़ा सा गुड़ डालकर मिलाएं, इससे अचार स्वादिष्ट बनेगा। इस तरह से दादी और नानी के कुछ बताए हुए टिप्स एंड ट्रिक्स है। धन्यवाद।